जोहर साथियों मैं मुकेश फिर्वा ज्ञारकंड विदानसवा चुनाओं में राजनीतिक पारा चढ़ने लगा है अभी तेक बीजेपी की काई नेताओं को ही ज्ञारकंड की जनता ने सुना लेकिन कॉंग्रेस पार्टी ने असम के सांसद सावरब गोगोई को ज्ञारकंड में उतार कर असम के मुख्य मंत्री हिमांता विश्वसर्मा को आइना दिखाने के कोशिश की है सावरब गोगोई ने कहा कि हिमांता विश्वसर्मा राजनीतिक परियाटक है और जारकंड के भोले बाले आदिवासियों को ठगने के हैसिय से दवरा कर रहे हैं उन्होंने आगाह किया कि वे लोग हेमंता विश्व सर्मा के जहांसे में ना आएं क्योंकि ये गैर आदिवासी असम में एक आदिवासी मुख्यमंत्री को हटा कर बने हैं यह आदमी असम की अपवाहों को जारकंड में फैलाने के लिए लगाए गए हैं उन्होंने सवाल पूछा कि क्या असम में एनारसी हुआ उनके पूछने के लहज़े से लग रहा है कि जो एनारसी हुआ है वह सिर्फ मुसल्मानों को तंग करने के लिए परेयोग हुआ है जो हिंदू है उनने किसी न किसी तरीके से इनार्सी के अंदर लाकर उन्हें भारत की नाग्रिकता दे दी जा रही है यही कारण रहा है कि सुप्रीम कोर्ट को अपनी निगरानी में इनार्सी करवाना पड़ा जबकि उसके लिए एक अलग इकाई बनाई गे थी जो भी इनार्सी के नाम पर भाजपा ने वहां तांडाव किया वह मानुई तो बिल्कुल भी नहीं है और असम की जनता अभी भी पूछ रही है कि क्या इनार्सी वहां हुआ है यहां पर आपको एक आदिवसी होने के ना तेकमत पूंची समझने की बात है बंगलादेश से घुस बैट करके काफी संख्या में लोग असम के आदिवसी इलाकों में रहने लगे जोपड़ बनाकर या खुले आकास में ही यहां वहां बंगलादेश से भाग कर रहने लगे एक समय में उनकी संख्या दिखने भी लगी तो असम के आदिवसीों ने इस बात से विरोध किया कि वह लोग एक तो इनकी जमीन पर रवाय दरूप से रह रहे हैं और दूसरा उनके कारण के संस्कृति को खत्रा उत्पन हो रहा है चुक्कि उनकी भाषा, उनका पूझा पत्रित सब दूसरा है इसी के मद्दे नजर इनार्सी के जवरत महसूस की गई और जब तक इनार्सी शुरू होती तब तक भाजपा का सासनराज में आ गया उन्हीं जगहों पर बसाया जहां वे लोग पहले से रहते आ रहे थे यानि कि आदिवसियों के जगहों पर मुसल्मान तो इनार्सी से बाहर हुए लेकिन लाखों लोग तकरीबन 15-16 लोग जो बिदेशी हिंदू थे आदिवसियों के जल, जंगल और जमीन पर अपनी हिस्सेदारे शेयर कर रहे हैं जहारकन में भी यदि ये लोग इनार्सी करवाएंगे तो जो भी हिंदू घुस पैठिये हैं उन्हें ये लोग इनार्सी के अंदर ले लेंगे और रगवरदास के समय में जो लैंड बैंक बनाया गया था हिंदू घुस पैठियों को अवंटित की जाएगी आदिवसी लाकों में इस तरह से गैर आदिवसीं की जन संख्या बढ़ाई जाएगी और आने वाले समय में परिसीमन में आदिवसी सीटों की संख्या को कमतर किया जाएगा बहुत सी विसंगतियां हैं उसे आने वाले समय में हम लोग जरूर चर्चा करेंगे लेकिन इस समय जो बातें सवरभ गोगोई ने कही उसके पीछे की मंसा यही बताती है वास्ताव में इसमें जहारकंड राजनीतिक प्रयाटन का केंडर बना हुआ है यह लोग जहारकंडी संस्कृति को जो परकृति के अनुकूल है में विश फैलाने में लगे हुए हैं यह लोग आपस में बैर करना सिखा के जा रहे हैं यह लोग तो भूल जाएंगे लेकिन जहारकंड की भोली भाली जनता एक दुसरे के परती हीन भावना को एक दुसरे के परती दुश्मनी की रूप में जारी रखेंगे जिससे जहारकंड की जहारकंडी संस्कृति को ही नुकसान होगा इसलिए जरूरी है कि हम आप अपने रिष्टों के बारे में संजिदा रहें और एक दुसरे का सम्मान करें जहारकंड में आकर हीमंता विश्वसरमा जनजातियों के हित की बात कर रहे हैं लेकिन खुद वे एक जनजातिय मुख्यमंत्री सर्वनंद स्वनवाल को हटा कर बने हैं उन्होंने कहा कि सर्वानंद स्वनवाल काफी लोगप्रिय नेता हैं लेकिन आदिवसियों की लोगप्रिता भारतीय जनता पार्टी को नहीं सुहाती है इसी कारण से उनके मुख्य मंत्री तोकाल में हुए चुनाओं में जीत के बाद भी शिवराश सिंग चोभान की तरह मुख्य मंत्री पद से उन्हें हटा दिया गया हिमंता विश्व सर्मा कट्टर हिंदुतो का राग अलापते अलापते एक आदिवसी मुख्यमंत्री सर्व नंदा सो नुवाल के छाती पर खंजर मार कर मुख्यमंत्री बन गए इस समय असम के मुख्यमंत्री राजनीतिक प्रयाटक के तोर पर निर्वाचन के समय घूम रहे हैं उन्होंने यह भी असपस्ट किया कि जो घूसना पत्र जामूमो और कॉंग्रेस का आ रहा है उसे जनता के काम कोई आसान बनाया जाएगा मतलब जनता के कंधों को मजबूत बनाने के लिए वा घूसना पत्र आ रहा है हमने अपने पहले वाले वीडियो समय अंदेशा जाहिर किया था कि यदि भारती जनता पार्टी को बहुमत मिलती है तो जारकन में भी चिट से मुख्यमंत्री तै होगा और बहुत उमीद है कि कोई गैर आदिवसी ही मुख्यमंत्री होगा अब तो असम के सांसत ने भी इस बात पर मुहर लगा दी कि जो मुख्यमंत्री खुद एक आदिवसी मुख्यमंत्री को हटा कर मुख्यमंत्री की कुर्सी कबजा कर ली हो वह यहाँ पर भी इसलिए किसी आदिवसी का चेहरा मुख्यमंत्री के रूप में ये लोग टै नहीं कर रहे हैं जब कि जारकंड के चार-चार पूर मुख्यमंत्री भाजपा में हैं जो आदिवसी हैं जो हाला अभी जारकन में भारती जन्ता पार्टी ने पैदा किये हैं, वो असपस्ट संकेत दे रहा है कि भारती जन्ता पार्टी को जड़ी बहुमत मिलता है, तो जारकन का अगला मुख्यमंत्री गहरा दिवसी होगा। चमपई सोरेन के बेटे को टिकेट दे देने के बाद अब चमपई सोरेन का मुख्यमंत्री बनने का कोई चांस नहीं है, अरजुन मुंडा खुद चुनाओ नहीं लड़ रहे हैं, उनकी पत्नी चुनाओ मैदान में हैं, यह इस बात का संकेत है कि वे भी मुख्यमंत्री की द यह भी इस बात का संकेत है कि बाबुलाल मारंडी भी मुख्यमंत्री की धावेदारी में नहीं है मधुकुडा इस सीन से बाहर है क्योंकि वे चुनाव लड़ने की पातरता नहीं रखते हैं आप जारकंड के आदिवासी मूलवासी भाजपा के राजनीती को ठीक से समझें भाजपा को दिया जाने वाला एक एक बोट एक गयर आदिवासी को जारकंड का मुख्यमंत्री बना देगा मतलब सीधे तोर पर आप समझें तो रगुवर रिटरंस कह सकते हैं और ऐसा होता है तो फिर से CNT1, SPT1 में संसोधन के बिरुद लड़ाई गोड़ा में आदिवासीों की जमीन अडानी को रगुवर दास नहीं दी थी इसका मतलब उनमें पातरता कूट-कूट के भरी हुई है भाजपा को ऐसे ही व्यक्ति की जवरत होती है ऐसे सिर्षपदों के लिए ताकि शपत गरहन के तुरंद बाद उनके पूझी पती दोस्त के लिए कुछ निर्में आ जाना चाहिए जिस तरह 36 गड़ में आदिवासी मुख्यमंत्री विश्नो देव साय ने अपनी सपत गरहन के एक सपता के अंदर हस्दे वर अरन्य के पेड़ों को अढ़ाने के लिए काटने का आदेश्ट दिया था मारके वाली बात यह है कि जब विश्नो देव साय ने हस्दे वर अरन्य की जंगलों को काटने का आदेश्ट दिया था उस समय तक उनकी मंत्र मंडल भी गटित नहीं हुई थी और इसी तरह की पातरता रगोरधास में भी है खैर आप सभी लोग इन राजनीतिक प्रयाटकों का क्या करेंगे ये मैं आप पच्छोड़ दे रहा हूँ उधर हिमंत सोरेन ने भी हिमंता विश्व सर्मा पर आरोप लगाया है कि जारकंड के लाखों आदिवसी सदियों से असम के चायवगान में काम करते हैं लेकिन वहां हिमंता विश्व सर्मा की भाजपा सरकार ने उन सभी आदिवसीयों की पहचान खतम कर दी है उनका अस्तित्व खत्रे में है और यहां जारकंड में आकर ये लोग जूट बोलते हैं भाजपा का मतलब ही है बड़का जूटा पाटी वही बात मेरे विशलेशन में भी आ रहा है कि हिमनता विश्वसरमा असम में आधिवसियों के अस्तित्व के साथ खिलवारतों करी रहे हैं उनके अधिकारों को भी समाप्त किया जा रहा है उपर से एक आदिवासी मुख्य मंतरी का अस्तितो भी उन्हों नहीं समाप्त कर दिया और यहां आदिवासीों को अधिकार की बात कर रहे हैं हेमन सुरें ने यह भी आरोप लगाया कि केंदर सरकार के हाथों में संस्थाएं कटपुतली की तरह नाच रही है यह संस्थाएं जब चाहे जैसा चाहे जिसे चाहे आदिश सुना दे रही है खैर कोई बात नहीं यह संस्थाओं को तो खरीद लेंगे लेकिन जन समर्थन कैसे खरीद पाएंगे असम के संसथ सवरुप गोगोई के ज़ारकन विधानसवा चुनाओं के प्रचार में उतरने से ज़ारकन की जनता को भी बहुत कुछ जानने को मिलेगा कि आखिर असम में क्या कुछ हो रहा है यह लोग सिर्फ बंगलादेशी घुसपेटियों की बात उठा कर असम के आदिवासी मुख्यमंतरी पर किये गए अत्यचार को दबाना चाहते हैं इनार्सी के नाम पर किये जा रहे अत्यचार को ये लोग दबाना चाहते हैं आदिवासीों की जल, जंगल और जमीन की इनार्सी के तहत कबजे की भात को ये लोग दबाना चाहते हैं आप मेरी बातों को समझ रहे होंगे इस वीडियो में इतना ही बाकी आपकी एकता बनी रहे सबों को धन्यवाद जोहार